हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। My name is Preeti और आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ हमारे YouTube channel pet lover preeti में। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं सोर हॉक्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये sore हॉक्स होता क्या है, आ, इसके हम रीजंस जानेंगे कि ये रैबिट्स को क्यों हो जाते हैं, इसका treatment जानेंगे और इसको sore हॉक्स को रैबिट्स में होने से हम कैसे रोक सकते हैं, इसका बचाव क्या है। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी को एक चीज़ क्लियर कर दूं कि फ्रेंड्स, मैं कोई डॉक्टर या एक्सपर्ट नहीं हूं। फ्रेंड्स, जो भी मेरा एक्सपीरियंस होते हैं मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। पहले हम जान लेते हैं कि sore हॉक्स होता क्या है। तो फ्रेंड्स, जो रैबिट्स होते हैं उनके पिछले पैर में फ्रेंड्स जो थोड़ा सा एरिया होता है वहाँ से बाल उड़ जाते हैं। तो जब बाल उड़ जाते हैं तो फ्रेंड्स वहाँ पे घाव होना स्टार्ट हो जाते हैं, जिसको हम sore हॉक्स कहते हैं। sore हॉक्स ज़्यादा तो पिछ ज़्यादातर पिछले पैरों में ही होते हैं, पर रेयर केसेस में देखा गया है कि ये जो आगे के पंजे होते हैं उसमें भी कभी कभार हो जाते हैं। फ्रेंड्स, अब जान लेते हैं कि sore हॉक्स की पहचान क्या है। तो फ्रेंड्स, आप जब भी ग्रूमिंग करेंगे आप अपने रैबिट्स को आप ज़रूर चेक कर लेना आप अपने रैबिट्स को कि उनके पिछले पैर में कहीं sore हॉक्स तो नहीं हुआ है। तो फ्रेंड्स, sore हॉक्स आप कैसे चेक करेंगे, आपको अपने रैबिट्स को गोदी में लेना है और आप उसके जो पिछले पैर हैं आप वहाँ से जो थोड़ा सा फ़र होते हैं ना वो हटा के देखिए, कहीं वहाँ पे पिंक पिंक या रेडिश स्पॉट तो नहीं है। अगर है तो फ्रेंड्स वो sore हॉक्स हो सकता है। ऐसा नहीं है कि वो sore हॉक्स होगा ही, कभी कभार ये नॉर्मली वे से भी फ़र उड़ जाते हैं। पर अगर आपको दिखाई दे रही है कि वो पिंक से पहले तो थोड़ा सा स्पॉट था और आगे जाके वो रेडिश सा हो रहा है और वहाँ से ज़्यादा ज़्यादा बाल उड़ रहे हैं, तो फ्रेंड्स इससे आप समझ सकते हो कि आपके रैबिट्स को sore हॉक्स हुआ है। फ्रेंड्स, इसमें आप देखेंगे कि पिंक स्पॉट होते हैं और कभी कभार ज़्यादा ज़्यादा रेड स्पॉट्स भी होते हैं और इसमें फ्रेंड्स थोड़ा सा सूजन भी आ जाता है। और फ्रेंड्स, जब रैबिट्स को ज़्यादा sore हॉक्स हो जाते हैं तो फ्रेंड्स उनका कभी कभार घाव बनने की वजह से, सूजन होने की वजह से कभी कभार ब्लड भी आने लगता है। और फ्रेंड्स वो अपने पैरों को बार बार खुजाते रहेंगे, बार बार उस एरिया को साफ़ करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप जब भी देखें आप अपने रैबिट्स में कि वो बार बार पैर साफ़ कर रहा है, वो पैर को खुजा रहा है और दांत से बार बार उसको मतलब इचिंग हो रही है तो वो खुजा रही है, फ्रेंड्स इससे आप समझ सकते हो कि आपके रैबिट्स को sore हॉक्स हुआ है। फ्रेंड्स, आप नोटिस करेंगे कि आपका रैबिट जो है ना वो कभी एक पैर उठा के फिर ज़मीन पे रखेगा, फिर दूसरा पैर उठा के ज़मीन पे रखेगा। आ, वो मतलब एक टाइम पे एक ही पैर को वो ज़मीन पे रखेगा और दूसरा पैर उसका मतलब अच्छे से वो पैर रख भी नहीं पाते ज़मीन पे फ्रेंड्स, जब उनको पेन होती है।
फ्रेंड्स, वो ना ही ज़्यादा चलेंगे ना ज़्यादा खेलेंगे, एक ही जगह पे वो बैठे रहेंगे। तो फ्रेंड्स, इससे भी आप समझ सकते हो कि आपके रैबिट को sore हॉक्स हुआ है। चलिए अब हम रीज़न जान लेते हैं कि रैबिट्स को किन किन रीजंस की वजह से sore हॉक्स होता है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट रीज़न है वो है क्लीनिंग ना होना। फ्रेंड्स, अगर क्लीनिंग ना हो रैबिट्स जहाँ पे भी रहते हैं तो फ्रेंड्स उनको sore हॉक्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये नहीं कि उसको sore हॉक्स होगा ही, और भी जो फ्रेंड्स हेल्थ इश्यूज़ होते हैं वो रैबिट्स को हो जाते हैं अगर क्लीनिंग नहीं होगी तो। ये तो sore हॉक्स तो फिर मामूली सी बात है, अगर और हेल्थ इश्यूज़ हो ही सकते हैं तो sore हॉक्स तो होगा ही। सेकेंड रीज़न है वो है लिटर बॉक्स ट्रेनिंग ना होना। फ्रेंड्स, अगर आपके रैबिट्स की अगर लिटर बॉक्स ट्रेनिंग नहीं है तो भी रैबिट्स को sore हॉक्स होते हैं। वो क्यों? क्योंकि रैबिट्स जहाँ पे भी रहते हैं अगर उस जगह की क्लीनिंग नहीं होगी, रैबिट्स वहीं बार बार शुशु पॉटी करेंगे तो फ्रेंड्स इधर उधर वो शुशु पॉटी जो करते हैं और फिर चलते हैं, वहाँ पे फ्रेंड्स वायरस जो है उनके पैर में इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं, तो इसलिए रैबिट्स को sore हॉक्स होता है। फ्रेंड्स, थर्ड रीज़न है वो है सीमेंट एरिया में होना। फ्रेंड्स, जो हमारे रैबिट्स होते हैं अगर वो घर के फ्लोर पे रहेंगे और जिसमें मैट्स बिल्कुल भी ना बिछे हो तो भी रैबिट्स को sore हॉक्स होता है। फ्रेंड्स, फोर्थ रीज़न है वो है रैबिट्स को केज में ज़्यादा रखना। फ्रेंड्स, अगर आप अपने रैबिट्स को केज में ज़्यादा रखते हो तो भी रैबिट्स को sore हॉक्स होता है। और ख़ासकर चलिए मान लेते हैं कि आपने केज में रखा और आप केज में कोई भी कोई भी उसको मैट्स नहीं दे रहे हो या जूट की बोरी नहीं दे रहे हो, कोई कपड़ा नहीं दे रहे हो, तो रैबिट्स को sore हॉक्स होता है। क्योंकि जो फ्रेंड्स लोहे का जो पिंजरा होता है, नीचे उसका सरफेस होता है, वो रैबिट्स के पैर में लगने की वजह से sore हॉक्स होता है। फिफ्थ रीज़न है वो है ओवरवेट होने के बाद कहीं से छलांग लगाना। फ्रेंड्स, रैबिट्स समझ लीजिए आपका बहुत ही ज़्यादा ओवरवेट है और वो बेड पे बैठा है, उसके बाद उसको नीचे जाना है और वो नीचे छलांगें लगा रहा है, तो इससे भी रैबिट्स को sore हॉक्स होते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स वो पहले से ही ओवरवेट है और उसके बाद वो कहीं से छलांगें लगा रहा है तो उससे भी उसको sore हॉक्स होते हैं। ये तो थे रीज़न्स। चलिए अब हम बचाव जान लेते हैं कि इन फ्यूचर हमारे रैबिट्स को sore हॉक्स ना हो। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट बचाव है वो है अगर आप रैबिट को रखते हो, मतलब आपको किसी भी रीज़न से आपको रैबिट्स को केज में रखना पड़ता है, तो आप केज में आप मैट्स दे सकते हो, जिससे रैबिट्स को जो वो लोहे का सरफेस होता है वो उनके पैर में ना लगे और वो sore हॉक्स से उनको बचाव हो जाएगा। दूसरा स्टेप है वो है फ्रेंड्स, जहाँ पे भी आप अपने रैबिट्स को रखते हो वहाँ पे आप जिस एरिया में आप रखते हो वो एरिया आप साफ़ रखिए, साफ़ सुथरा रखिए। जितना आप साफ़ सुथरा रखेंगे उतना ही sore हॉक्स से भी बचाव होगा और जो फ्रेंड्स बहुत सारे जो हेल्थ इश्यूज़ होते हैं और भी उनसे भी बचाव होगा रैबिट्स को।
थर्ड स्टेप है वो है लिटर ट्रेन करना। फ्रेंड्स, अगर आपके रैबिट्स लिटर ट्रेन नहीं है और फ्रेंड्स आप उसे लिटर ट्रेन करना चाहते हो तो फ्रेंड्स इस टॉपिक पे मेरे चैनल पे सेपरेट वीडियो है, आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो कि रैबिट्स को लिटर ट्रेन कैसे करते हैं। तो फ्रेंड्स आपको लिटर ट्रेन करना है जिससे फ्रेंड्स जो जहाँ पे भी हम अपने रैबिट्स को रखते हैं वो एरिया साफ़ रहेगा और रैबिट को सोरॉक्स भी नहीं होगा। फ्रेंड्स फोर्थ स्टेप है वो है आप अपने रैबिट्स को ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस दीजिए। फ्रेंड्स रैबिट्स के पास जितना ज़्यादा स्पेस होगा और उतनी ज़्यादा ही उसकी एक्सरसाइज भी होगी। और एक्सरसाइज होगी फ्रेंड्स, चलते फिरते वो रहेंगे ना तो वो एक्टिव रहते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स वो ऐसे ही सुस्त रहते हैं तो उनको फिर भी जो सोरॉक्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि बैठे रहने से रैबिट्स का जो वेट होते हैं वो बढ़ जाते हैं। और फ्रेंड्स वो आ, पैर की तरफ बैठेंगे ना तो उनको आ, बैठे रहेंगे तो उनको सोरॉक्स होने के चांसेस बढ़ जाते हैं और इसलिए उनको ज़्यादा से ज़्यादा स्पेस में रखिए ताकि वो खेलते रहें, कूदते रहें और वो एक्टिव रहें। फ्रेंड्स ये तो थे बचाव। अब हम treatment जान लेते हैं कि अगर हमारे रैबिट्स को थोड़ा सा सोरॉक्स है तो हम उसको घर पे ही कैसे ट्रीट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स जो मेरा एक्सपीरियंस है मैं आपके साथ वही शेयर करूँगी, क्योंकि फ्रेंड्स जो मेरे चेरी है उसको भी सोरॉक्स हो गया था, तो उसको मैंने कैसे ट्रीट किया मैं आपको बता देती हूँ। फ्रेंड्स वो मैंने बहुत ही ज़्यादा नेट पे रिसर्च किया, वो मुझे बिल्कुल भी नहीं मिला और वो थोड़ा सा ही था तो इसलिए फिर मैंने उसको घर पे ही ट्रीट किया। तो कैसे किया चलिए मैं आपको बताती हूँ। तो फ्रेंड्स मैंने लिया एक चम्मच सरसों का तेल और उसमें चुटकी भर जो हल्दी होती है वो मैंने डाल दिया और उसको फिर मैंने मिक्स करके जो गरम कर लिया गैस पे। गरम करने के बाद जहाँ पे भी उसका सोरॉक्स था वहाँ पे मैंने लगा दिया। और उसके बाद फ्रेंड्स उसी के पास बैठे रहना पड़ता था कि रैबिट्स उसको चाट ना जाए और नहीं तो अगर साफ़ हो जाएंगे तो फिर वो काम नहीं करेगा, क्योंकि फ्रेंड्स जो हल्दी होती है वो एंटीबायोटिक्स का काम करती है, तो वो जो घाव होते हैं उनको जल्दी रिकवर करती है। और फ्रेंड्स इसका रिज़ल्ट आपको दो से तीन दिन में आपको रिज़ल्ट दिख जाएगा। अगर फ्रेंड्स आपके रैबिट्स के पैर में ज़्यादा ही सूजन हो गया है और वो धीरे-धीरे घाव बन रहा है और आपके रैबिट अच्छे से बैठ नहीं पा रही है, तो आपको फ्रेंड्स ऐसे सिचुएशन में आपको वेटनरी डॉक्टर की हेल्प लेनी होगी। आपको एक ट्रस्टेड डॉक्टर ढूंढना है जिससे आप अपने रैबिट्स के जो हेल्थ चेकअप है वो आप करवा सकें। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो मेक श्योर इस वीडियो को लाइक करना। फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेक श्योर इस चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना और फ्रेंड्स बेल आइकन को हिट ज़रूर कर देना ताकि जब भी मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। और फ्रेंड्स ऐसे ही आप मेरे साथ अपना प्यार बना के रखिए और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye friends, thanks for watching.